नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बातचीत करेंगे राजस्थान के राजनीतिक घटनाक्रम के बारे में। आखिर sachin pilot बागी क्यों हुए? कोरोना को काबू करने के लिए जब देश में लॉकडाउन की तैयारी चल रही थी, तभी मार्च में मध्य प्रदेश से डेढ़ साल पुरानी जमी जमाई कांग्रेस की सरकार उखड़ चुकी थी। कांग्रेस में बगावत का चेहरा बने थे ज्योतिरादित्य सिंधिया। अब इसी तरह के हालात राजस्थान में बने हैं। ashok gahlot ने sachin pilot पर आरोप लगाया कि ये भाजपा के साथ मिलकर मेरी सरकार गिराना चाहते हैं। उसके बाद उन्हें उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस अध्यक्ष पद से हटा दिया गया। शनिवार से सोमवार तक चली उठापटक के बाद स्पष्ट है कि फिलहाल सरकार पर तो कोई संकट नहीं है, लेकिन विश्लेषक ये मानकर चल रहे हैं कि अहम का टकराव जल्द शांत होने वाला भी नहीं है। आखिर क्यों नाराज़ हैं sachin pilot? पुराने कांग्रेसी हैं, इनके पिताजी राजेश पायलट भी कांग्रेस के वफादार और दिग्गज नेता रहे हैं। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री व प्रदेश अध्यक्ष sachin pilot को राजस्थान पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप एसओजी ने शुक्रवार शाम को पूछताछ के लिए नोटिस भेजा। राजस्थान में पुलिस महकमा सीधे सीधे मुख्यमंत्री ashok gahlot के अंडर काम करता है, वो सीधा मुख्यमंत्री को ही रिपोर्ट करता है। यह नोटिस जो उनको भेजा गया सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिससे sachin pilot नाराज़ हो गए। वैसे मुख्यमंत्री ashok gahlot ने कुछ अन्य निर्दलीय विधायकों को भी एसओजी का नोटिस भेजा। गहलोत ने खुद ही ट्वीट कर बताया कि नोटिस जो ये भेजा गया है यह केवल बयान दर्ज कराने के लिए है। इस मामले में इस नोटिस को इससे ज़्यादा कुछ नहीं समझा जाना चाहिए। हालांकि नोटिस मिलते ही sachin pilot और उनके जो समर्थक थे वो भड़क गए और सड़कों पर भी आ गए और राजस्थान सरकार बिल्कुल अस्थिर हो गई। राजनीतिक गलियारों में गर्मा गर्मी शुरू हो गई। तभी से ashok gahlot अपनी सरकार को बचाने के लिए सक्रिय हो गए। उन्होंने पहले रविवार को अपने घर पर सर्वदलीय विधायकों की बैठक बुलाई और फिर सोमवार को कांग्रेस विधायक दल की बैठक उन्होंने बुलाई। लेकिन पायलट और उनके जो समर्थक हैं विधायक, वो ना तो सर्वदलीय बैठक में शामिल हुए और ना ही सोमवार को जो कांग्रेस विधायक दल की जो बैठक बुलाई गई थी उसमें भी वो शामिल नहीं हुए। sachin pilot को नोटिस भिजवाकर ठिकाने लगाने के चक्कर में कहीं ashok gahlot खुद ही ठिकाने ना लग जाएं, देखते हैं ऊंट किस करवट बैठता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक और जो हमारा चैनल है kkb news, इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।